Hello my beautiful souls, welcome back to my channel Tarot with Shivi triple eight. Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से बोलना चाहूंगी, अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो guys please subscribe my channel. Guys ये एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा और जितना आपसे रेजोनेट हो उसे रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइस ये एक टाइमलेस रीडिंग है तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब आपसे रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग भी आपसे मैच जरूर करेगी। गाइस ये reading married, unmarried, male, female कोई भी देख सकता है, जेंडर स्पेसिफिक बिल्कुल भी नहीं है। Okay, so let's start your reading. देखने की कोशिश करते हैं आपके पर्सन की आज की एनर्जीज क्या हैं। Okay, let's start your reading. Guys मेरा एक और न्यू चैनल है साइकिक टैरो Shivi ट्रिपल एट के नाम से, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहां पर भी मैं वीडियोस को अपलोड करती हूँ, गाइडेंस वीडियोस को। ओके सो गाइस देखते हैं आपके पर्सन की एनर्जीज क्या है आज के दिन में। ओके, तो मुझे यहाँ पर पहली एनर्जी जो फील हो रही है वो ये है गाइस कि आ, इस पर्सन के पास अभी आज के दिन में एनर्जीज ऐसी है गाइस कि इस पर्सन को आ, किसी पर्टिकुलर चीज पर मैं ये देख रही हूँ कि ध्यान केंद्रित करते हुए, जैसे कोई ये चीज पाना चाहते हैं और उनका पूरा फोकस उस चीज पर है, ठीक है। अभी इनके करियर में भी हो सकता है और लाइफ के दूसरे एरिया में भी ये चीज हो सकती है। ये किसी चीज को पाने की कोशिश कर रहे हैं और इनका जो पूरा फोकस है, ध्यान है उस चीज पर है। दूसरी तरफ मैं ये देख रही हूँ गाइस, ये बहुत बड़ा ऑफर इस पर्सन के पास में है जिसको ये देखना नहीं चाहते। अब इसको मैं ऐसे एक्सप्लेन करती हूँ आपको कि जैसे you know आप किसी पर्टिकुलर चीज के पीछे आंख बंद करके ब्लाइंडली भाग रहे हो और आप सोच रहे हो कि उसको मैं पा लूंगा या पा लूंगी तो मैं अपनी लाइफ में सेटिस्फाइड हो जाऊंगी या चीज वो चीज मुझे खुशी देगी, राइट। लेकिन यहाँ पर जैसे you know ये एंजल्स हो सकते हैं या फिर इस पर्सन की कोई गुड कर्मा की ब्लेसिंग हो सकती है, एक दूसरी ब्लेसिंग उस पर्सन के सामने ही खड़ी हुई है जिस पर उस व्यक्ति का बिल्कुल भी ध्यान नहीं है, ठीक है। तो मतलब ऐसा है गाइस कि आप निगाहें कहीं और किए हुए हो और यूनिवर्स देना आपको कुछ और चाहते हैं, ये इस पर्सन की एनर्जी है, ठीक है।
अब मुझे इसमें ऐसा भी लग रहा है गाइस कि ये ये आप लोगों के लिए भी एनर्जी हो सकती है। हो सकता है कि ये पर्सन किसी मटेरियलिस्टिक चीज के पीछे भाग रहे हो या फिर किसी और चीज के पीछे भाग रहे हो, या फिर इनका ध्यान किसी ऐसी चीज पर है और इनको ऐसा लग रहा है कि वो चीज इनको खुशी देगी, जबकि you know universe इनका ध्यान आपकी तरफ खींचना चाहते हैं कि आप आप एक ब्लेसिंग हो इस इंसान के लिए, तो ये आपकी तरफ देखें। सो कुछ इस तरीके का मैसेज पहला मुझे मिल रहा है। लाइक इस पर्सन के लिए जो ब्लेसिंग है जो इसको दी जा रही है उस पर इस व्यक्ति का ध्यान ही नहीं है, ठीक है। ये वो बहुत ही ज्यादा इमेच्योर इंसान की एनर्जी है ये पहली, जो बहुत ही ज्यादा मुझे लगता है डिजायर में ऑपरेट करते हैं, ठीक है, और बहुत ज्यादा आ, मतलब इस, इस पर्सन की डिजायर मुझे नजर आती है, ठीक है। Let's see और क्या आता है यहाँ पे। मुझे इस पर्सन का सेक्रल चक्रा इम्बैलेंस नजर आता है गाइस, ठीक है। ऑल्सो मुझे ऐसा लगता है कि डीप ऑब्जर्वर किस्म के इंसान है ये पर्सन, ठीक है। ये पर्सन एक ऐसे इंसान मुझे नजर आ रहे हैं कि ये you know बहुत बहुत ज्यादा गहराई से लोगों को देखते हैं और उनके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। और आज के दिन में भी मैं ये देख रही हूँ गाइस कि ये पर्सन का जो ध्यान था वो दूसरे लोगों पर ज्यादा था। सो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ही ज्यादा लोगों को डीपली ऑब्जर्व करना, उनको देखना कि वो अपनी जिंदगी में कैसे आगे बढ़ते हैं, क्या करते हैं। ये व्यक्ति वो हैं जो दूसरों से ज्यादा सीखते हैं और आज के दिन में मुझे दूसरों से सीखते हुए ही नजर आ रहे हैं। अच्छा, मुझे एक चीज और जो इस पर्सन की एनर्जी में फील हुई है गाइस, ये पर्सन काफी ज्यादा ईगोस्टिक आपके पर्सन हो सकते हैं, क्योंकि मैं इस पर्सन के अंदर एक चीज और भी देख रही हूँ कि ये अपने आगे किसी और को समझते भी नहीं है, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि इस पर्सन को कोई सलाह देने की कोशिश करे या कोई बात समझाने की कोशिश करे तो शायद ये समझे भी ना, because इस पर्सन को जिस तरीके से मैं देख रही हूँ कि कोई इनका ध्यान केंद्रित करने की कोशिश कर रहा है दूसरी तरफ, लेकिन ये पर्सन नहीं देखना चाहते, ठीक है। ये पर्सन उस दिशा में नहीं देखना चाहते, जैसे किसी एक चीज को बहुत ही शिद्दत से पाना चाहते हैं, चेस कर रहे हैं, ऐसी आपके पर्सन की आज के दिन में एनर्जी है। Let's see guys आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, या देखते हैं हम। ट्रांसपेरेंसी, मुझे ऐसा लगता है कि ये पर्सन के लिए you know आप, जैसे मैंने कहा ना, ये बहुत ज्यादा डीपली ऑब्जर्व करते हैं, तो इस पर्सन ने जितना आपको ऑब्जर्व किया उस हिसाब से गाइस ये पर्सन आपको क्रिस्टल क्लियर देखते हैं, ठीक है, साफ सुथरा, ठीक है। मतलब इस पर्सन को ये पता है, ये आपके बारे में इतना समझते हैं, ठीक है, कि आप इस पर्सन से कभी झूठ नहीं बोलते हो। दूसरा, आप इस पर्सन को लेकर लॉयल हो या दुनिया में किसी को भी लेकर लॉयल हो, ठीक है। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको बिल्कुल वैसा ही देखते हैं जैसा आप हो, because यहाँ पर जैसे मुझे एक आईने जैसी साफ एनर्जी दिखाई दे रही है, सो आपको एक मिरर की तरह देखते हैं जैसे मिरर बिल्कुल साफ होता है, ऐसी एनर्जी इस पर्सन की मुझे नजर आ रही है।
मुझे ऐसा भी लगता है गाइस कि जैसे ये पर्सन आपको लेकर ऐसा भी सोचते हैं कि आप, मुझे ऐसा लगता है गाइस ये पर्सन आपके बारे में ऐसा सोच रहे हैं कि आपको पावर में आने का शौक है, या फिर आपको अथॉरिटी चाहिए, या फिर आपको एक लाइफ में एक बहुत बड़ी प्लेस चाहिए, ठीक है, आप उसके लिए बहुत ज्यादा स्ट्रगल करते हैं। लाइक ये पर्सन आपको मेहनत करते हुए देख रहे हैं, जहां पर आप मेहनत कर रहे हो किसी पोजीशन को अचीव करने के लिए, ठीक है। आज के दिन में ये पर्सन आपको लेकर ये सोच रहे थे कि आपका जो फोकस है वो इस पर्सन से ना होकर you know अपने करियर पर ज्यादा है, ठीक है। आ, ऐसा भी हो सकता है गाइस कि आप ही को देखकर इस तरीके से हरकतें करते हो, because आपकी जो एनर्जी इस पर्सन के मन में मुझे नजर आ रही है वो ऐसी है कि आपको किसी पोजीशन पर देखते हैं, ठीक है। इनको ऐसा लगता है कि आप कोई पोजीशन पाना चाहते हो, या फिर हो सकता है आप ऑलरेडी किसी पोजीशन पर हो, ठीक है। मतलब एक एक मुझे यहाँ पर एक एनर्जी ऐसी फील हो रही है कि आप लोग बहुत ही ज्यादा you know कोई लेगेसी क्रिएट करना चाहते हो, या फिर आप कोई बड़ा नाम हासिल करना चाहते हो, नेम फेम चाहते हो। सो मुझे ऐसी भी एनर्जी लग रही है कि पर्सन आपको ये करते हुए देख देख रहे हैं, या फिर इनके मन में ये चलता है कि आपके जो सपने हैं वो काफी बड़े हैं, तो ये पर्सन भी मतलब you know बहुत ज्यादा चीजों के पीछे भागते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसी एनर्जी, मतलब एक मैं ऐसे कह सकती हूँ कि कॉम्पिटेटिव वाइब है यहाँ पर, ठीक है। बहुत सारे लोगों के बीच में कॉम्पिटिशन रहता है और यहाँ पर भी मुझे कपल में कॉम्पिटिशन नजर आ रहा है, ठीक है। ये ये वो एनर्जी हो सकती है, वो स्टबर्न एनर्जी है ये आपके पर्सन की, जो अपने से आगे किसी और को नहीं देख सकते, ठीक है। कई बार ये एनर्जी निकल कर आती है, तो यहाँ पर मोस्टली लोग ऐसे हैं जिनके पर्सन इस तरीके की एनर्जी के हैं कि अपने से आगे नहीं देख सकते, मानी कि स्टबर्न एनर्जी। ऑल्सो ये पर्सन एक हाथ है, ठीक है, ये भी बिल्कुल एस ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है ये। सो एस ऑफ पेंटिकल से मुझे ऐसा लगता है कि ये पर्सन आज आपके बारे में ये सोच रहे थे कि you know आपके आपके पास आ, मतलब आपकी एनर्जी को देखकर इस पर्सन को पता है क्या लगता है कि आपके साथ डिवाइन है, ठीक है। इस पर्सन को ऐसा फील होता है आपको देखकर कि आपके साथ डिवाइन है और डिवाइन की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं, ठीक है। मतलब ये पर्सन आपको देखकर ऐसा सोचते हैं कि कितनी भी हार्ड सिचुएशन हो, कितनी भी प्रॉब्लम हो, आप शांति से निकल जाते हो। जैसे आपको नहीं पता चलता गाइस कि आपका कितना नुकसान हो सकता था, लेकिन जैसे आप सस्ते में निपट जाते हो। <laughs> कहने का मतलब है कि आप you know जितना आपके ऊपर आने वाला था उससे कम में आप निकल जाते हो रास्ते किनारे से, ठीक है, रास्ते के किनारे से। तो वही ये पर्सन सोच रहे हैं कि you know आपके पास हमेशा डिवाइन की ब्लेसिंग रहती है, आपके पास हमेशा ही you know divine का सपोर्ट रहता है कि आप किसी भी प्रॉब्लम में आते ही वहां से निकल जाते हो, ठीक है। और ये आप कैसे करते हो, इस पर्सन के लिए ये क्वेश्चन मार्क है कि आप ये कैसे करते हो। सो कहीं ना कहीं कुछ एनर्जीज ऐसी भी हैं, ये पर्सन आपको देखकर ऐसा भी सोचते हैं कि आप में कुछ स्पेशल बात है, ठीक है, कुछ तो स्पेशल है आप में जो बाकियों से बहुत अलग है, ठीक है। ऐसी इस पर्सन की आपको लेकर एनर्जी है।
मुझे ऐसा लगता है गाइस ये पर्सन आज के दिन में आपको लेकर ये भी सोच रहे थे कि आपको इनजस्टिस बिल्कुल भी नहीं है पसंद, ठीक है। ये पर्सन आपको लेकर ये सोच रहे थे कि आप इनजस्टिस पसंद नहीं करते, यानी गलत बर्दाश्त नहीं कर, कर पाते हो। ये वो लोग हैं जो अगर गलत देखेंगे तो रिएक्ट करेंगे ही करेंगे, ठीक है, गलत सहन नहीं करेंगे, ठीक है, भले ही चाहे रिश्ता बचे या ना बचे, ठीक है, लेकिन अगर कहीं गलत देखेंगे तो इनसे इनको पता है वो होता है ना कि अंदर से पुश आता है कि गलत है तो रिएक्ट करो, ठीक है, तो मतलब गलत देखेंगे तो रिएक्ट करेंगे। सो बेसिकली इस पर्सन को ऐसा लगता है आपको देखकर कि आपको जस्टिस पसंद है, because यहाँ मुझे जस्टिस की एनर्जी दिखाई दे रही है। ये आपके लिए आज के दिन में ये भी सोच रहे थे कि you know आप गलत को तो सहन करते नहीं हो, आपको तो हमेशा जस्टिस पसंद है, ठीक है। और इस पर्सन के लिए ये है कि लाइफ के अंदर सब कुछ होना चाहिए, ठीक है, जब जरूरत पड़े तो थोड़ा बहुत चलता है ऊपर नीचे <laughs> ये इस पर्सन की एनर्जी है, लेकिन मुझे लगता है कि मेरे व्यूअर्स के लिए नहीं चलता है, चाहे जितनी you know emergency ही क्यों ना हो। आज की फ्लेम देख रहे हैं गाइज आप किस तरीके से है। ये फ्लेम मुझे ये बताने की कोशिश कर रही है कि जो आपके पर्सन है इनकी एनर्जीज बहुत हाई है। हाई का मतलब कि मुझे लगता है कि बहुत ही ज्यादा एनर्जेटिक है आपके पर्सन। यहाँ पे कोई भी लो वाइब नहीं है कि ये पर्सन रो रहे हैं या शिकायतें कर रहे हैं, तो ना पैशनेट है, किसी चीज के पीछे बहुत तेजी से भाग रहे हैं और ऐसी चीज के पीछे भाग रहे हैं जहां पर यूनिवर्स इनसे कह रहे हैं कि रुक जाओ बेटा, वो तुम्हारे लिए नहीं है, तुम्हारे लिए ये है। लेकिन इस पर्सन को अभी धुन में चला चले जा रहे हैं, ये उस चीज के पीछे देख ही नहीं रहे हैं कुछ और, ठीक है। तो बहुत ही एनर्जेटिक एनर्जी है इस पर्सन की, ये फ्लेम साफ साफ बता रही है और बहुत ही पैशनेट एनर्जी है ये, ठीक है। मैं एक बात बताऊं गाइस, मुझे इस पर्सन की एनर्जी में ये भी नजर आ रहा है कि जिस तरीके से you know कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो कमजोर को देखकर आ, उसको अपनी लाइफ में रखना चाहते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो किसी की स्ट्रेंथ को देखकर उनको अपनी लाइफ में रखना चाहते हैं, ठीक है। अब आप मेरे से बोलोगे कि मैम ये कैसे बात कर रहे हो आप, मतलब मेरे को समझ में नहीं आया। देखिए कुछ लोग ऐसे होते हैं जो डोमिनेट करना चाहते हैं, तो उनको पसंद आते हैं कमजोर लोग जो उनकी लाइफ में रहें और उनसे वो जैसा काम करवाना चाहे वो करें, उनकी हाँ में हाँ मिलाएं और मतलब उनके साथ रहें, ठीक है। और ऐसे लोग हमेशा कमजोर लोगों को अपनी लाइफ में रखना चाहते हैं और उनसे पावरफुल कोई अगर उनके सामने आएगा तो वो उससे भाग जाएंगे, उसके साथ वो नहीं रहेंगे, because उनको चाहिए एक ऐसा इंसान जिसको वो डोमिनेट कर सके। दूसरे उस तरीके के लोग होते हैं जो उन पर आकर्षित होते हैं जो मतलब टक्कर का हो, ठीक है, जो बिल्कुल ऐसा हो कि आपको जैसे कहते हैं ना एक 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 मैच बने जहां पर, ठीक है। तो अलग अलग तरीके के लोग हैं। आपके पर्सन हो सकता है एक ऐसे इंसान हो जो you know <clears throat> मुझे लगता है कि आकर्षित होते हैं आपके ऊपर, तो मुझे ऐसा लगता है कि गाइस इस पर्सन को चाहिए एक ऐसा इंसान उनकी लाइफ में जो टक्कर दे। लेकिन एट the same time मुझे ऐसा भी लगता है कि इस पर्सन की ईगो की प्रॉब्लम है, because यहाँ ईगो की एनर्जी मुझे नजर आ रही है, कॉम्पिटेटिव वाइब है। तो एक मैच तो ये पर्सन डेफिनेटली ऐसा चाहते हैं अपनी लाइफ में जो इस पर्सन को मैच करे, ठीक है। बहुत ही ज्यादा बेवकूफ और बददिमाग इंसान ये पर्सन अपनी लाइफ में नहीं चाहते हैं, ठीक है।
मतलब बददिमाग का मतलब वो होता है जो बहुत बच्चों की तरह हरकतें करे, ठीक है, और हाँ में हाँ मिलाए, ठीक है। इस पर्सन के लिए मुझे ऐसा लगता है कि ये अपने लाइफ पार्टनर के रूप में एक ऐसा व्यक्ति चाहते हैं जो इनको टक्कर दे, ठीक है, जिससे ये कंपटीशन कर सके। और जिस तरीके से ये आपसे कंपटीशन कर रहे हैं, मुझे डेफिनेटली ऐसा लगता है कि आपसे बहुत आकर्षित हैं। फ्लेम भी मुझे बहुत पैशन की दिखाई दे रही है ये, ठीक है। ये ये जिस तरीके से यहाँ पर आ, मुझे ऐसा लगता है गाइस कि आप लोग में खटपट भी बहुत होती है, ठीक है। आप लोग बात कम करते हो, अगर आप दस मिनट बात करोगे तो मुझे लगता है पांच मिनट झगड़ा हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि मैंने जैसे कहा ना कि ये टक्कर वाली जोड़ी है, ये आप दोनों ही, मतलब ऐसा लग रहा है मुझे कि यहाँ पर जितना you know मैं ऐसे कह सकती हूँ कि जितना लव है वहीं उतना ही ज्यादा अट्रैक्शन भी है और उतना ही ज्यादा झगड़ा भी है। ये वो है कि मतलब आ, मतलब वो होती ना वो वाली एनर्जी के लव करेंगे तो वो भी बेशुमार और लड़ाई करेंगे तो <laughs> तो वो भी धमाकेदार। <laughs> वो एनर्जी है गाइस। किसकी एनर्जी, कौन ऐसे पावर कपल हैं, ये पावर कपल की एनर्जी होती है गाइस, ठीक है, जो दोनों ही बहुत स्ट्रांग होते हैं, ठीक है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग पावर कपल की एनर्जी है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। और देखिए गाइस, ऐसा है कि यहाँ पर बहुत सारे लोग रीडिंग को देखते हैं, ठीक है, हजारों में लोग देखते हैं और कुछ नए लोग भी आए रहते हैं, तो कभी कभी रीडिंग उनके हिसाब से भी आती है। मतलब रीडिंग ऐसा नहीं है कि रोज you know हर इंसान से हर मैच कर जाए, हर पॉइंट मैच मतलब हर you know जो भी लाइन मैंने बोली हर लाइन आपसे रेजोनेट कर जाए, ठीक है। तो मैं तो आपको वो बता रही हूँ जो मुझे रीडिंग में दिख रहा है, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पॉइंट अगर किसी दिन नहीं रेजोनेट करता है तो आप उस दिन के लिए उस चीज को अंडरस्टैंड कर सकते हैं, because आप ये चीज समझ रहे हैं कि ये एक जनरल रीडिंग है और हर चीज हर किसी से मैच नहीं कर सकती। कुछ यहाँ पर नए लोग आते हैं जिनको कुछ नया सुनने की जरूरत होती है, तो उस हिसाब से भी रीडिंग आती है। कभी बहुत लोअर वाइब्रेशन की रीडिंग आती है, कभी बहुत हाई वाइब्रेशन की रीडिंग आती है, कभी रीयूनियन की रीडिंग आती है, ठीक है, और कभी आपके पर्सन उदास है उसकी रीडिंग आती है। तो you know हर दिन रीडिंग आपसे रेजोनेट करे ऐसा जरूरी नहीं है, इसीलिए मैं you know आप लोगों के वो भी निकालती हूँ, लेटर्स भी निकालती हूँ, ताकि आप समझ पाए कि रीडिंग आपकी है या नहीं। और इसलिए मैं आपसे बोलती भी हूँ कि जिससे रेजोनेट करे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, ठीक है। तो आप थोड़ा सा कोऑपरेट किया कीजिए, मुझे भी अच्छा लगेगा गाइस, ठीक है। चलिए देखते हैं कार्ड से क्या आता है। ओके, प्लीज गाइड कीजिए एंजल्स, आज के दिन में मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की एनर्जीज मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या थी। प्लीज गाइड कीजिए एंजल्स, आज के दिन में मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की फीलिंग्स मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या थी।
Nine of Wands, Nine of Cups, okay, Seven of Pentacles, Three of Pentacles, Nine of Swords, nine nine और नाइन, ट्रिपल नाइन की एनर्जी है यहाँ पे, and Queen of Wands. Bottom से we have Six of Swords. Okay, participation, innocence and cleansing to the past. Okay, तो कार्ड से भी कुछ मैसेजेस मिले हैं इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए, ठीक है। <clears throat> Guys आप लोगों के लिए कार्ड से जो मैसेज आए हैं वो ये है कि आपके पर्सन क्या सोच रहे थे। देखिए कुछ लोगों के मैसेज कार्ड्स में भी हो सकते हैं, कुछ लोगों के मैसेज कैंडल वैक्स में भी हो सकते हैं, ठीक है। तो आप कार्ड रीडिंग भी जरूर देखा कीजिए ताकि आपको करंट फीलिंग्स आपके पर्सन की मालूम हो सके, ठीक है। यहाँ पर नाइन ऑफ वैंड्स है, नाइन ऑफ कप्स है, Seven of Pentacles, Three of Pentacles, Nine of Swords and Queen of Wands. So यहाँ पर you know आपके पर्सन की एनर्जी में आज के दिन में ये नजर आ रहा है कि you know ये अपनी फैमिली में, ठीक है, अपनी फैमिली में, अपनी सोसाइटी में, अपने ऑफिस में, अपने you know अपने आप को ये पर्सन बहुत ही अकेला महसूस कर रहे हैं, ठीक है। ये ये you know energy है आपके पर्सन की आज के दिन की, ठीक है। अभी अकेला अपने आप को क्यों महसूस कर रहे हैं गाइस? Because मुझे ऐसा लगता है कि अंदर से ये पर्सन अकेले हैं, ठीक है। एनर्जी ऐसी है इस पर्सन की कि ये बहुत सारा काम करते हैं, ठीक है, और बहुत नेम फेम भी हो सकता है इस पर्सन के पास सोसाइटी में, ठीक है, लेकिन इस पर्सन को अंदर से बहुत ज्यादा खालीपन महसूस हो रहा है। ऐसी मुझे इस पर्सन की एनर्जी लग रही है नाइन ऑफ वैंड्स कार्ड के साथ कि अपने आप को ना भीड़ में भी अकेला पा रहे हैं, ठीक है। और इसका कारण इस पर्सन की एनर्जी में मुझे ये नजर आता है कि फिलहाल में ये पर्सन ये नहीं समझ पा रहे हैं कि ऐसा क्या है जो you know इस पर्सन को बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा अंदर से खाली किए हुए है, ठीक है। क्योंकि बगल में ही नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है। मैंने जो सुबह रीडिंग डाली है कल रात वाली, उससे कुछ मिलते जुलते कार्ड्स यहाँ पर आए हैं। इस पर्सन के लिए मुझे ऐसा लगता है नाइन ऑफ कप्स कार्ड के साथ इस पर्सन के पास जो जो भी ये पाना चाहते थे लाइफ में, मुझे लगता है ऑलरेडी बहुत सारी चीजें मौजूद हैं, राइट, बहुत सारी चीजें मौजूद हैं और ये बहुत ही ज्यादा पैशनेट इंसान है, चीजों के पीछे बहुत ज्यादा पड़ते हैं और उनको, जैसे मैंने कहा था आपसे कि ये पर्सन बहुत ज्यादा किसी चीज के पीछे पड़ जाते हैं और उसको पाके रहते हैं, ठीक है।
और नाइन ऑफ कप्स दिखा रहे हैं कि ऑलमोस्ट इस पर्सन के पास ऐसी चीजें जो ये पाना चाहते थे इनके पास हैं, लेकिन अभी भी इस पर्सन के लिए नाइन ऑफ सॉर्ड्स कार्ड के साथ ऐसा दिखाई देता है कि ये पर्सन सेटिस्फाइड नहीं है। बेसिकली इस एनर्जी में एक खालीपन है और वो खालीपन है इस पर्सन का सेटिस्फेक्शन, ठीक है। इस पर्सन को जो जो अपनी लाइफ में चाहिए था, जैसे इस एक इंसान ने सोचा अपने विजन बोर्ड पर, उसने विजन बोर्ड बनाया और उसने सोचा कि मुझे गाड़ी लेनी है, मुझे एक घर लेना है, मुझे एक अच्छी कंपनी में जॉब लेनी है, या फिर मुझे कोई बिजनेस करना है, इतने तक मुझे पैसा कमाना है। अब you know उसने सारी चीजें जो भी टारगेट्स अपने लिए बनाए थे वो सबको अचीव कर लिया। अब वो बैठ के सोच रहा है कि मेरे पास सब है, मेरे पास मुझे नेम चाहिए था तो मेरे पास नेम है, लोग मेरी तारीफें करते हैं, मेरे पास मुझे घर मकान गाड़ी जो भी चाहिए था वो भी है मेरे पास, मेरे को एक जॉब चाहिए थी, ठीक है, मुझे अपना बिजनेस चाहिए था, मुझे जो जो चाहिए था मेरे पास सब कुछ है। उसके बाद भी क्या है जो मुझे अंदर से you know नहीं मिल पा रहा है, या फिर जो मुझे खालीपन सा महसूस हो रहा है, तो वो क्यों हो रहा है? ये इस पर्सन की आज के दिन में एनर्जी थी, ठीक है। और यही मुझे ऐसा लगता है जो मैंने आपको कैंडल वैक्स रीडिंग में बताया था कि ये पर्सन किसी पर्टिकुलर चीज के पीछे भाग रहे हैं, तो ये क्या करते हैं कि एक नया टारगेट सेट करते हैं, ठीक है। इस पर्सन को लगता है ये पा लिया, अब चलो इस चीज के पीछे चलते हैं, शायद इससे खुशी मिले। सो मुझे ऐसा लगता है कि ये पर्सन बहुत सारे टारगेट्स बनाते जा रहे हैं, उनको अचीव करते जा रहे हैं, तो you know बाहरी चीजों को तो ये अपनी लाइफ में इकट्ठा करते जा रहे हैं, लेकिन जिस पर्टिकुलर चीज पर एंजल्स डिवाइन इनका ध्यान खींचना चाहते हैं कि ये यहाँ पर आप अपना ध्यान लगाइए, ये आपको खुशी देगा, उस चीज पर ये पर्सन ध्यान नहीं दे रहा है। मैंने आपको रीडिंग में बोला था, ठीक है, तो यहाँ पर वही मैसेज मिला है जो मैंने आपको रीडिंग में बोला था कि ये पर्सन बहुत सारी चीजों के पीछे भाग रहे हैं, ठीक है, उस और जहां पर इस पर्सन का ध्यान लेकर आया जा रहा है कि यहाँ पर अपना फोकस शिफ्ट कीजिए, यहाँ पर आपको अंदर से खुशी मिलेगी, सेटिस्फेक्शन मिलेगा, उस पर इस पर्सन का ध्यान नहीं है, ठीक है। Otherwise nine of cups card के साथ मुझे लगता है ऑलमोस्ट इस पर्सन को जो जो अपनी लाइफ में चाहिए था वो इस पर्सन के पास है, लेकिन उसके बाद भी नीचे नाइन ऑफ सॉर्ड्स ये दिखा रहा है ये वाला कार्ड कि फिर भी ये पर्सन अगर अपने आप को अकेला महसूस कर रहे हैं या फिर फिर भी इस पर्सन को सुकून नहीं है, सुकून की सांसें नहीं, मतलब कहते हैं ना कि सुकून की नींद नहीं है। नाइन ऑफ सॉर्ड्स कार्ड के साथ हम ऐसा कह सकते हैं कि इस पर्सन को सुकून की नींद नहीं। अब ये सुकून की नींद क्यों नहीं आ रही अगर आपके पास सब कुछ है तो? खालीपन क्यों लग रहा? Because ये पर्सन कहीं ना कहीं कुछ चीजें हैं जिसको ये पर्सन you know जैसे मैंने आपसे बोला था कि ईगो प्रॉब्लम हो सकती है, तो ये पर्सन एक्सेप्ट नहीं कर रहे कि आ, इन इस पर्सन के पास ये चीज की कमी है इसलिए इनको ऐसा लग रहा है, ठीक है। आ, इंसान का जो ईगो है वो एक्सेप्ट नहीं करता है ये चीज। और यहाँ पर ये आपको डेफिनेटली एक पावर में देखते हैं, जैसा मैंने आपसे बोला था पावर कपल की एनर्जी है ये, क्वीन ऑफ वैंड्स। सो आप डेफिनेटली एक ऐसे इंसान हो नो जो ना कि डरता है इस पर्सन से, नो, और कहीं ना कहीं आप ऐसे भी इंसान हो जो आ, जैसे कहते हैं ना टक्कर का इंसान, because queen of wands बहुत ही अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी होती है। ये पर्सन इस एनर्जी पर आकर्षित है, ठीक है, ये ये पर्सन इस एनर्जी पर आकर्षित। मुझे ऐसा लगता है कि इस एनर्जी को देख के कि वो इंसान है ये जिसकी भी रीडिंग निकल कर आई है, ठीक है, ये वो आपके पर्सन, मतलब बहुत सारे लोगों की पर्सन की ये एनर्जी हो सकती है इस वक्त में कि जैसे you know इस पर्सन के आसपास सारी चीजें घूम रही हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी इस पर्सन को ये नहीं पता कि मुझे चाहिए क्या है, ठीक है। इस पर्सन के पास सब कुछ है, आसपास आप भी हो, लेकिन फिर भी इस पर्सन को नहीं पता कि इसको क्या चाहिए, because इस पर्सन का दिल कुछ और बोल रहा है और दिमाग कुछ और बोल रहा है। और जब आपके दिल और दिमाग एक तरह एक तरह से नहीं बोलते, यानी कि दिल और दिमाग में सेम चीज नहीं होती, तब इंसान कंफ्यूजन में जाता है, क्योंकि अक्सर करके दिल कुछ और बोलता है और दिमाग कुछ और बोलता है। दिमाग लॉजिकल होता है, वो लॉजिक लॉजिक लगाने की कोशिश करता है, जबकि दिल के मामले में आप लॉजिक्स को यूज करेंगे तो आप हमेशा हारेंगे। ये इस पर्सन की एनर्जी है गाइस आज के दिन में। मतलब सब कुछ होने के बाद भी व्यक्ति कैसे अपने आप को अकेला महसूस कर रहा है, ठीक है। सब है, फैमिली है, फ्रेंड्स हैं, ठीक है, ऑफिस है, उस पर्सन का बिजनेस है, नाइन ऑफ कप्स दिखा रहा है, ओवरऑल मुझे लगता है सारी खुशियां हैं, ठीक है, लेकिन उसके बाद भी इस पर्सन को सेटिस्फेक्शन नहीं, because यहाँ पर एक एनर्जी आ गई क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की, ठीक है। तो इस पर्सन को ना इसी का इंतजार है। आप देख सकते हैं सेवन ऑफ पेंटिकल्स, ये पर्सन अब ये सोच रहे हैं कि किस चीज का इस पर्सन को इंतजार है, ठीक है, इस, इस ये इतना धैर्य किस चीज का है, किस चीज की प्लानिंग कर रहे हैं बेसिकली। नीचे क्वीन ऑफ वैंड्स है, ठीक है। तो इस पर्सन को यहाँ पर ये चीज समझने की जरूरत है कि इनका सुकून कहाँ है, और ये इंसान तब समझ सकता है जब वो अपने इंट्यूशंस को फॉलो करे, जब उसके you know उसका जो मन बोल रहा है, right. Participation, innocence and cleansing to the past. So मुझे ऐसा लगता है कि ये पर्सन को ऐसा लगता है इस वक्त में कि आ, इनकी जो ये हालत है वो पास्ट की वजह से है, इनका पास्ट ऐसा रहा इस वजह से इनकी हालत ऐसी है, ठीक है। अब ये क्या करते हैं, पास्ट को दोष देते हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि you know ये ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी सोचते हो कि अगर ये पास्ट में इस तरीके से ना रहते, आपके साथ ना रहते, या फिर you know जो भी इन्होंने पास्ट में किया अगर ये ऐसा ना करते तो आज इन्हें सुकून की नींद आ रही होती। ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है गाइस कि इस पर्सन ने आपकी इनोसेंट, जो भी आपकी इनोसेंट हरकतें थी या फिर जो भी आपकी इनोसेंस थी उस चीज को इस पर्सन ने वैल्यू नहीं किया, इस वजह से भी पर्सन थोड़ा बहुत गिल्ट में रहते हो, ठीक है, उस वजह से भी इस पर्सन को सुकून ना हो। दो कारण हो सकते हैं, एक कारण ये भी हो सकता है कि इस पर्सन ने अगर आपको हर्ट किया है या आपकी इनोसेंस का फायदा इस पर्सन ने किसी भी वे में उठाया हो, भले सही इंटेंशन से भले गलत इंटेंशन से, लेकिन you know आपको हर्ट तो किया है, तो भी इस पर्सन को कहीं ना कहीं सुकून की नींद नहीं आती है, ठीक है, ये भी एनर्जी है। और इस पर्सन को बार बार यही लगता है पास्ट की, जब भी ये पास्ट की बातों को याद करते हैं कि ये पास्ट में ये सब चीजें ना हुई होती तो आप सुकून में जी रहे होते, लेकिन अभी भी you know past की चीजों को दोष देना, अपनी आसपास की चीजों को दोष देना, लेकिन ये एक्सेप्ट नहीं करना कि ये इनका दिल ही ये चाहता है, इसीलिए तो ये पास्ट में आपके साथ थे और आज भी ये अगर आपके बिना अकेले हैं तो इनका दिल ही आपको चाहता है। बस ये ये चीज इस पर्सन को एक्सेप्ट करने की जरूरत है जो ये नहीं कर रहे, जो इस पर्सन का ईगो इनसे नहीं करवा रहा, ठीक है। पार्टिसिपेशन कार्ड के साथ ये व्यक्ति हर चीज में पार्टिसिपेट करते हैं। मैंने आपसे बोला ना, बहुत ही ज्यादा फैमिली में, सोसाइटी में, समाज में, हर जगह बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना, लोगों के बीच में अपने आप को प्रेजेंट करना, हर चीज करना, ठीक है, हर चीज करना। इस व्यक्ति को बड़ा बड़ा अच्छा लगता है बहुत सारे फ्रेंड्स बनाना, ठीक है, बहुत सारे लोगों के बीच में रहना, लेकिन इतने सारे लोगों के बीच में भी अकेले, अंदर से क्या है, खालीपन। ये है आपके पर्सन की एनर्जी। जिनसे भी रेजोनेट करे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, क्योंकि बहुत डीपली मैंने एक्सप्लेन किया है। बी लेटर है, डी लेटर है, we letter है, एम लेटर है, आई लेटर है, एक्स लेटर है, you letter है, थ्री नंबर है, Capricorn, Scorpio, March, Cancer, W letter है and curly wavy hairs. Okay, message देखते हैं गाइस इस पर्सन का। इस पर्सन के लिए मैसेज आ रहा है, your healing ways unblocked my emotions, I feel free, I want you in my life. इस पर्सन के लिए मैसेज आ रहा है गाइस कि इनकी जो आपकी जो हीलिंग है इस पर्सन के इमोशंस को अनब्लॉक करती है। सो मुझे ऐसा लगता है कि जब से आप दोनों के बीच में ये इमोशनल डिस्टेंस आया है तब से इस पर्सन ने अपने आप को you know ऐसे कहते हैं ना, हार्ट चक्र इस पर्सन का ब्लॉक हो सकता है, because इस पर्सन के लिए एंड इस पर्सन का जो मैसेज है वो ये है कि तुम्हारी हीलिंग मेरे इमोशंस को अनब्लॉक करती है, ठीक है। तो अभी आप ये पर्सन इमोशन लेस हो चुके हैं ऐसा लग रहा है। ये पर्सन तभी फ्री फ्री फील करते हैं जब आप इनकी लाइफ में होते हो, ठीक है। तो मतलब अगर आप इस पर्सन की लाइफ में हो तो इस पर्सन के इमोशंस की कदर ये पर्सन करते हैं। अदरवाइज ये जैसे होता है ना कि एक एक इंसान जब उसका दिल कोई बुरी तरीके से तोड़ दे तो फिर वो दुनिया की चीजों को दुनिया की चीजों के पीछे भागने लगता है कमाने के लिए, मुझे ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए। क्यों? क्योंकि वो जो एनर्जी उसके टूटे हुए दिल से जो एनर्जी निकल रही है उसको कहीं तो लगानी है। तो बेसिकली जब से आप दोनों के बीच में इमोशनल डिस्टेंस आया है, डेफिनेटली ये पर्सन आपकी हीलिंग चाहते हैं अपनी लाइफ में।
<laughs> ये भी बोल रहे हैं कि this love is too strong, I surrender. तो मुझे ऐसा लगता है कि डीप इनसाइड इस पर्सन को पता है कि ये इतना अकेला क्यों फील करते हैं। This love is too strong, मतलब आप दोनों के बीच में जो प्यार है वो बहुत स्ट्रांग है और ये पर्सन कहीं ना कहीं इस चीज के पीछे सरेंडर भी करते हैं। मतलब ये कितना भी मटेरियलिस्टिक चीजों के पीछे भाग लें, कितनी भी टारगेट सेट कर लें, सब कुछ भी क्यों ना पालें, लेकिन जब तक जो आवाज अंदर से आ रही है उसको जब तक ये फॉलो नहीं करेंगे <coughs> तब तक ये इसी तरीके से रहने वाले हैं। मतलब दो ही चीजें हो सकती हैं, या तो आपकी कोई जगह भर दे इस पर्सन की लाइफ में, ठीक है, या फिर ये पर्सन आकर आपसे बात करें और इस कनेक्शन को आगे लेकर जाएं। दो ही सिचुएशन में इस पर्सन का अकेलापन खत्म हो सकता है। <laughs> मैं बस जताता नहीं मगर प्यार आज भी मैं उतना ही करता हूं, मैंने आपसे बोला था, ठीक है। मतलब ये पर्सन के मन में है कनेक्शन को लेकर लव है, ठीक है, बस ये पर्सन you know express करने में नहीं है। और ये पर्सन मुझे लगता है कि पास्ट की चीजों को लेकर अभी इस पर्सन के लिए इमोशंस का मतलब है कि जिद है, अभी इस पर्सन के अंदर जिद है, घमंड है, ठीक है। अब इस पर्सन अपने इमोशंस को ये पर्सन वैल्यू नहीं कर रहे हैं, ठीक है। ये एनर्जी है गाइस आज के दिन में आपके पर्सन की। ओके सो गाइस ये है आपकी रीडिंग। I hope आपको ये रीडिंग पसंद आई हो। अगर आपको ये रीडिंग पसंद आई है तो गाइस प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you guys.